Hello friends, welcome to student Pedia. इस पेड़ों में हम बात करने वाले हैं St Xavier college Ranchi BA political science entrance examination syllabus की। जानेंगे यहाँ पर कंपटीशन लेवल कितना है, टॉपिक्स कौन से आपको कवर कर रहे हैं, एग्जामिनेशन पैटर्न कैसा देखने को मिलता है। यहाँ पर जो है टॉपिक के नाम पे दो टॉपिक यहाँ पर मेंशन है आपको और उसे ही अच्छे से आपको पढ़ना है। अभी बताऊंगा कैसे। सबसे पहले जान लीजिए कंपटीशन लेवल को। कंपटीशन लेवल यहाँ पर जो है एक एवरेज कंपटीशन लेवल देखने को मिलती है। फिर भी अगर आप यहाँ पर अच्छे से तैयारी नहीं करते हैं आपका सिलेक्शन नहीं होगा, क्योंकि अब देखा गया है पॉलिटिकल साइंस काफ़ी लोग चूज करते हैं और एक तरह से कंपटीशन यहाँ पर काफ़ी बढ़ गया है। अब यहाँ पर पॉलिटिकल साइंस जो है आप देख लें, यहाँ पर अगर आप पहले नहीं पढ़ा पॉलिटिकल साइंस कोई बात नहीं, पर जो है पॉलिटिकल नॉलेज आपको होना चाहिए और जो है कुछ बातें आप याद रखेंगे जो अभी मैं बताऊंगा। यहाँ पर चलिए देखते हैं मैटर फॉर एंट्रेंस एग्जामिनेशन कौन कौन से टॉपिक आपको कवर करनी है। अब यहाँ पर जो है देखिए आपको जो है सबसे पहले देखने को मिलेगा करंट अफेयर्स। अब करंट अफेयर्स में जो है काफ़ी लोग सोच रहे होंगे करंट अफेयर्स साल का पढ़ लेते हैं, छः मंथ का पढ़ लेते हैं। तो देखिए ये जो है टोटली आप पे डिपेंड करता है, अच्छी बात है। पर मैं बताऊँ लास्ट एग्जामिनेशन जो हुआ था उसमें जो है करंट अफेयर कैसा पूछा गया था। यहाँ सिर्फ लास्ट वन मंथ की जो है करंट अफेयर इन्होंने पूछ दी थी और नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन जो था वो लेटेस्ट करंट अफेयर से था, यानी लास्ट वन मंथ की। तो काफ़ी लोगों ने कम स्कोर करा, सिलेक्शन नहीं हो पाया। और कितने मार्क्स करने पड़ते हैं स्कोर, तो देखिए अगर आप 50 परसेंट यहाँ पर स्कोर कर रहे हैं यानी 50 आपका है तो 100 परसेंट आपका एडमिशन हो जाएगा। सेकंड लिस्ट में जो है अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो 45 तक में चांसेस होते हैं एडमिशन के, 45 मार्क्स तक में आपके चांसेस होते हैं। पर ये चेंज होते रहता है, नंबर ऑफ स्टूडेंट पे डिपेंड करता है, कम भी सक, हो सकता है ज़्यादा भी होगा, इसलिए मैं 50 बता रहा हूँ। 50 अगर आप कर लेंगे यहाँ पर चांसेस ऑफ एडमिशन आपका रहेगा। करंट अफेयर ज़्यादा आप मत पढ़िएगा, साल का बिल्कुल मत पढ़िए, सिक्स मंथ का जो है पढ़ लीजिएगा, पर जो है ऊपर ऊपर पढ़िएगा। सबसे ज़्यादा ध्यान आपको देना है लास्ट थ्री मंथ में। लास्ट थ्री मंथ का जो है करंट अफेयर आपको देख लेना है। करंट अफेयर कैसे देखना है, क्या पूरा लेक्चर आप देख रहे हैं? नहीं, बिल्कुल ऐसा मत कीजिएगा। यहाँ पर सिंपली एमसीक्यू क्वेश्चंस कराते हैं बहुत सारे यूट्यूब चैनल, या आपको जो है साइट वेबसाइट मिल जाएंगी जहाँ पर आपको करंट अफेयर से रिलेटेड पेज मिल जाएंगे, जहाँ पर आप लास्ट थ्री मंथ का आप कर सकते हैं करंट अफेयर। करंट अफेयर भी जो कि पॉलिटिकल से रिलेटेड है। और यहाँ पर जो है लास्ट वन मंथ यानी आपका अगर एंट्रेंस एग्जामिनेशन जुलाई में हो रहा है तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर जून की करंट अफेयर को सबसे अच्छे से करेंगे कवर। और जुलाई में अगर सेकेंड वीक को हो रहा है आपका एंट्रेंस एग्जामिनेशन तो जुलाई फर्स्ट वीक तक की आपको करनी है अच्छे से, जुलाई फर्स्ट वीक की करनी है, क्योंकि लास्ट जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन हुआ था उसमें लास्ट वीक तक की क्वेश्चन पूछ दिए थे और जो है क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आती है, याद रखें। यहाँ पर क्वेश्चंस कैसे होते हैं तो देखिए क्वेश्चन में जो है पूछ दिया जाएगा कैबिनेट मिनिस्टर कौन से अभी है, कैबिनेट से रिलेटेड तो काफ़ी क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। कोई सीएम अभी बने हैं, गवर्नर है तो उसके बारे में पूछ लिया जाता है। कुछ रिसेंट पॉलिटिकल डेवलपमेंट हुई है, जैसे किसी का सीएम चेंज हुआ है, जैसे महाराष्ट्र में अभी हुआ है तो वो उससे पूछ लिया जाएगा। यहाँ पर किसी को मंत्री पद मिलता है सेंट्रल में तो उससे पूछ लिया जाएगा। स्टेट में पूछ लिया जाएगा अभी कौन सी पार्टी यहाँ पर रूल कर रही है, झारखंड स्टेट की बात कर रहा हूँ, जेएमएम, यहाँ के गवर्नर कौन है, यहाँ के सीएम कौन है, तो ऐसे जो है क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो जितने भी होंगे नेशनल यहाँ पर जितने भी होंगे क्वेश्चंस उसे आप अच्छे से करेंगे। साथ में यहाँ पर इंटरनेशनल इशूज़ आपके हुए लेटेस्ट में जो भी होंगे उसे देख लीजिएगा, कवर कर लीजिएगा, वो मोर देन इनफ है। एमसीक्यू क्वेश्चंस आपको करनी है, यहाँ पर लेक्चर के पीछे मत जाइएगा, कुछ भी लेक्चर में आपको फ़ायदा यहाँ पर नहीं होने वाला। पॉलिटिकल साइंस बुक अगर आप सोच रहे हो वहाँ से क्वेश्चन होगा तो बहुत कम क्वेश्चन होता है, एक दो पूछ लेंगे अलग बात है। यहाँ पर करंट अफेयर से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन होगा। अब जो है यहाँ पर आपसे बेसिक ऑफ political science भी पूछ लिया जाएगा। अब इसमें बेसिक्स ऑफ political science में पढ़ना क्या है, यहाँ पर बेसिक्स ऑफ political science है, यानी जरूरी नहीं कि बुक से आपसे पूछे। पॉलिटिकल साइंस की आइडिया अगर आपके पास है तो यहाँ पर मोर देन इनफ होगा। फिर भी काफ़ी लोग बोलते हैं कि कहाँ से पढ़े, तो आप पॉलिटिकल साइंस की बुक पढ़ सकते हैं, पर अदर सोर्सेज भी है पॉलिटिकल साइंस की जो है आप एमसीक्यू क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो वो जो है कहीं ना कहीं आपको बेनिफिट करेगा। इसमें क्वेश्चन पूछ लीजिए जाएंगे जो कि आप पहले पढ़े होंगे। यहाँ पर कोल्ड वार से भी पूछ लिया जा सकता है, बताइए कोल्ड वार कब स्टार्ट हुई है। ऑल दो कोल्ड वार को अब जो है हटा दिया गया है syllabus से, तो यहाँ पर फिर भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। साथ में जो है कोई पार्टी अलायंस बनाई होंगी या कभी कुछ हुआ होगा इवेंट वगैरह, तो वो आपसे यहाँ पर पूछ लिया जाएगा। पर करंट में अच्छे से ध्यान दे देना है आपको। करंट में अगर आपकी पकड़ है बिल्कुल यहाँ पर आप स्कोर कर लेंगे, यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अब बेसिक ऑफ political science यहाँ पर क्यों मेंशन है, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं होता तो देखिए यहाँ पर जो है ऐसे भी पूछा जाता है, वहाँ ना जो आप वहाँ जो है ऐसे आप देखें तो वो कहीं ना कहीं पॉलिटिकल साइंस से रिलेटेड होता है। अब ये बताऊँगा ऐसे कहाँ से आपको कवर करनी है। पैटर्न देख लीजिए, पैटर्न जो है हंड्रेड क्वेश्चंस होगा, यहाँ पर हंड्रेड जो है मार्क्स का क्वेश्चन होगा। ड्यूरेशन दो घंटे आपको मिलेंगे, दो घंटे जो है मोर देन इनफ होते हैं मैं कहूँगा। यहाँ पर अगर आपकी प्रैक्टिस है तो आप काफ़ी जल्दी बना लेंगे। एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन होता है यहाँ पर, देखिए करंट अफेयर्स जो होगा बेसिक ऑफ political science से, जो कि सत्तर मार्क्स का यहाँ पर पूछा जाता है। साथ में यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग नहीं होती, तो अटेम्प्ट हंड्रेड आपको करना है, यहाँ पर पूरे का पूरे अटेम्प्ट करिएगा। ऐसी राइटिंग आपकी यहाँ पर होगी जिसे आप इंग्लिश और हिंदी में लिख सकते हैं। अब जो है बर्निंग इशू में होगा, जैसे यहाँ पर मान लेते हैं फाइट हो गया, इंडिया चाइना हमेशा ही पूछ रहा है काफ़ी दिनों से, तो यहाँ पर जो है इंडिया चाइना के रिलेशन में आप लिख सकते हैं, इंडिया चाइना रिलेशन कैसा रहा शुरुआत से लेकर अभी तक जो है आपको उस पर लिख देना है। कोई और भी इशूज़ होते हैं तो उस पर आपको लिख लेना है। और कहीं ना कहीं इसमें जिन्होंने पॉलिटिकल साइंस पढ़ा होगा तो उनकी जो है एक अपर हैंड होने वाली है, आंसर राइटिंग उन्होंने करा होगा, जैसे इंडिया चाइना रिलेशन आपने पढ़ा होगा, पाकिस्तान के साथ रिलेशन पढ़ा होगा, आसियान के साथ रिलेशन पढ़ा होगा, तो वो जो है आपको बेनिफिट करेगा। अब जो है, अब देखिए यहाँ पर जो है मैं कहूँगा कि क्लास ट्वेल्थ की बुक जो अदर स्ट्रीम से है, क्लास ट्वेल्थ की बुक आप देख लीजिएगा, वो जो है थोड़ा बेनिफिट आपको करेगा ही करेगा कहीं ना कहीं। और जो है यूट्यूब से पढ़ लीजिएगा, यूट्यूब में जो है आपको अच्छे से पढ़ा दिया जाएगा। और देखिए सबसे ज़्यादा आपको ध्यान किस पे देना है, आपको ध्यान देना है ये सेवेंटी मार्क्स वाले क्वेश्चन पे। करंट अफेयर अच्छे से पढ़ लीजिए। करंट अफेयर के साथ साथ यहाँ पर बता दूँ लेटेस्ट इंडेक्स रैंकिंग जो होगी होगी यहाँ पर, जैसे प्रेस फ्रीडम रैंक कितनी है, हैप्पीनेस इंडेक्स कितनी है, हंगर इंडेक्स कितनी है, वो भी आप देख लीजिएगा। रैंकिंग भी यहाँ पर पूछ ली जाते हैं कितने यहाँ पर रैंक आए हैं। ऑल दो हमारी रैंकिंग काफ़ी ड्रॉप कर रही है काफ़ी सारे इंडेक्स में, पर यहाँ पर जो है आपको पढ़ लेना है, इंडेक्स देख लेना है, डायरेक्टली पूछ लिया जाएगा यहाँ पर कितनी रैंक है क्या है, तो वो आपको देख लेना है। और देखिए कुछ क्वेश्चंस होगा तो पूछ लीजिएगा कमेंट करके, मैं कोशिश करूंगा अपडेट करने की। पॉलिटिकल साइंस में देख लीजिएगा थोड़ा, जितने भी क्लास ट्वेल्थ के टॉपिक्स वगैरह हैं अब उससे भी क्वेश्चंस हो सकते हैं, तो वो आप भी पढ़ लीजिएगा। होप आपको समझ में आ गया हो। Thanks for watching, best of luck.